हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। फर्स्ट टाइम विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। दोनों चैनल को फॉलो करके बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। इस वीडियो की अगर मैं बात करूं, ज़्यादा नहीं, तीन से चार ही इंपॉर्टेंट जो अपडेट्स देखने को मिल रहे हैं, राइट, उसी से रिलेटेड हम लोग बातचीत करने वाले। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करेंगे। बहुत सारे लोगों के मैसेजेस भी आ रहे थे कि सर आईपीओ से रिलेटेड भी मतलब थोड़ा बहुत अपडेट यहाँ पे दीजिए, राइट। तो आईपीओ की एक बात करें तो आपको पता ही है, एक आईपीओ अभी हम लोग को कल से ही ओपन होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। Mankind ipo की अगर हम लोग बात करें, राइट, जो कि 1991 में ये कंपनी शुरू यहाँ पे हुई थी, फार्मा सेक्टर में हम लोग को काम करते हुए देखने को मिल जाती है। एंड देखा गया तो साइज़ में एक बड़े लेवल की मिड कैप है, आप ऐसा भी बोल सकते हो, राइट। तो ऐसा नहीं कि बहुत ही छोटी कंपनी है, तो ये भी पॉइंट हम लोग को पता होना चाहिए। सो दोस्तों, जब भी हम लोग आईपीओ की बात करते हैं, ठीक है, दो ही तो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि क्या लॉन्ग टर्म के लिए इसको कंसिडर करें या फिर सिर्फ अ, मतलब लिस्टिंग गेन, लिस्टिंग गेन के लिए कंसिडर करें। अभी लिस्टिंग गेन के लिए तो आपको पता ही है कि ग्रे मार्केट प्रीमियम कैसा है, उस हिसाब से हम लोग को एक अनुमान मिलता है, राइट। ये कोई गारंटी नहीं कि ग्रे मार्केट प्रीमियम जैसा है वैसा ही हम लोग को लिस्ट होते हुए देखने को मिले, क्योंकि आज का डेटा जो हम लोग को देखने को मिल रहा है एंड जब ये एक्चुअल, एक्चुअली लिस्ट होगा, राइट, तब तक ये सारी चीज़ें बदल जाती है, राइट। तो फिर भी क्या लॉन्ग टर्म के लिए जाना चाहिए या फिर सिर्फ लिस्टिंग गेन के लिए जाना चाहिए, तो इससे रिलेटेड सारी बातों को यहाँ पे मैं कवर करूँगा, क्योंकि ग्रे मार्केट प्रीमियम उससे रिलेटेड हम लोग को देखना पड़ेगा कि लेटेस्ट फिलहाल क्या चल रहा है। देन कुछ फॉर्मेलिटीज़, जैसे कि आपको पता ही है कि कंपनी, अ, 25 मतलब कल से स्टार्ट हो जाएगा आईपीओ, 27 को क्लोज हो जाएगा। अ, देन प्राइस बैंड की बात करें तो आपको पता ही है कट ऑफ प्राइस के हिसाब से ही हम लोग चलते हैं, फिर भी आप हाईएस्ट प्राइस बैंड ही लेकर चलो 1080, 13 का, अ, एक लॉट हम लोग को देखने को मिल जाएगा। अ, ये एक थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट है कि टोटल इशू मतलब कितना हो रहा है, देखिए 4300 करोड़ का आईपीओ है एंड पूरा का पूरा ओएफएस है, राइट। ओएफएस मतलब ये जो 4300 करोड़ है, ये जो शेयर्स आप खरीदे रहे हो ना, इसका जो पैसा है, एक रुपया भी, एक पैसा भी कंपनी को मिलने वाला नहीं है, ये प्रमोटर को मिलेगा। प्रमोटर अपना माल बेच रहे हैं, राइट। यहाँ पे फ्रेश इक्विटी लिखा होता या फिर इशू लिखा होता, मतलब वो पैसा कंपनी के पास जा रहा है, ये चीज़ें हम लोग को देखने को मिल जाती है। तो ये पूरा का पूरा पैसा प्रमोटर उठाने जा रही है, ये सारी चीज़ें पता चल जाएगी। देन बुक बिल्डिंग है, ठीक है, B S C N S C हम लोग को दोनों के ऊपर लिस्ट होते हुए देखने को मिल जाएगा। देन रिजर्वेशन की बात करें क्यू आई बी के लिए 50%, not more than 50%। Then H N I की बात करें, एन आई की बात करें 15, ठीक है। रिटेल कैटेगरी की बात करें तो कितना है, not less than 35%, right, ठीक है। मतलब इतना तो एटलीस्ट हम लोग को देखने को मिलेगा, मतलब इसमें रिटेलर्स पार्टिसिपेट करेंगे तो शायद से मिलने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे, बट इसका अर्थ ये नहीं कि ब्लाइंडली जाके खरीदो करके, अच्छा भी तो आईपीओ लगना चाहिए। देन कुछ हम लोगों को, अ, इवेंट्स के डेट्स आप देख सकते हो, 25 को ओपन होगा, 27 को क्लोज, 3 मई को आप लोगों को अलॉटमेंट मिल जाएगा, मिले या नहीं मिले, नहीं मिले तो 4 तारीख को रिफंड हो जाएगा। कभी कभी रिफंड होने के लिए टाइम लगता है, कोई पैनिक करने की जरूरत नहीं। अगर आपको नहीं मिल रहा है दो तीन दिन, उसके बाद भी अगर नहीं हुआ तो आप ब्रोकर को कांटेक्ट करो दोस्तों, वो आपको एक सेकंड के अंदर सारी चीज़ों क्लियर करके दे देता है। ऐसा कभी नहीं होता कि आपका पैसा फंस जाएगा करके, ठीक है। देन जिन्हों को मिला है शेयर तो पाँच तारीख को अकाउंट में आ जाएगा एंड आठ तारीख को हम लोग को लिस्ट होते हुए देखने को ये कंपनी मिल जाएगी। तो आप देख सकते हो भयंकर लंबा टाइम है लिस्ट होने के लिए। तब तक ग्रे मार्केट प्रीमियम में आज बोलूँगा कोई गारंटी नहीं, वही रहेगा, बढ़ भी सकता है, डबल भी हो सकता है या फिर नीचे भी जा सकता है। तो ये पॉइंट हम लोग को थोड़ा बहुत पता यहाँ पे होना चाहिए। देन अगर देखा गया तो फॉर्मेलिटी है कि अगर रिटेलर्स जाते एक ही लॉट तेरह शेयर पंद्रह हज़ार तक के आसपास यहाँ पे हो जाएगा, फाइन। एंड और कौन सी चीज़ है कि प्रमोटर की बात करें, अभी फिलहाल सेवेंटी नाइन परसेंट शेयर उनके पास है। पोस्ट इशू के बाद भी हम कह सकते हैं कि प्रमोटर के पास ही लगभग पचहत्तर परसेंट शेयर्स रहने वाले हैं। तो ये भी अच्छी बात देखने को यहाँ पे मिल रही है। देन कुछ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर जो इंटरेस्टेड है वो चाहे तो कंपनी का ये डेटा देख सकते हैं, टोटल असेट, रेवेन्यू, पैट को चाहो तो स्टडी कर सकते हो। ओके ओके परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। आखिरी वाला परफॉर्मेंस, ये एक बात थोड़ा पता होना चाहिए, सिर्फ नाइन मंथ का डेटा है आखिरी वाला, डायरेक्टली इसको पहले वाले जो डेटा है वो बारह बारह मंथ के है, तो उसके हिसाब से ब्लाइंडली उसको कंपेयर मत कर लेना। सो ओवरऑल अगर हम लोग बात करें तो ये देखिए फोर्टी थ्री थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप है कंपनी का, राइट। ये तो मार्केट अभी लिस्ट होगा तब डिसाइड करेगा कि आपका एक्चुअल में मार्केट कैप कितना है। पेटीएम का मार्केट कैप भी ज़बरदस्त था, बाद में तो फिफ्टी परसेंट उसको नीचे घटा दिया, तो इसलिए शेयर मार्केट में आने के बाद सब कुछ पता चल जाएगा। सो ओवरऑल अगर हम लोग बात करें तो क्या करना चाहिए इस आईपीओ में, क्या लॉन्ग टर्म के लिए हम लोग अप्लाई करें? तो दोस्तों मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ कि जब भी कोई कंपनी आईपीओ में आ जाती है, एकदम अगर वो सुपर डुपर खतरनाक हिट कंपनी अगर होगी तो हम लोग लॉन्ग टर्म के लिए कंसिडर कर सकते हैं, वरना जल्दबाजी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मार्केट वैसे ही बोरिंग टाइप चल रहा है, आराम से आप लोगों को मौका, अगर आप इंटरेस्टेड ही हो, डेटा देखकर हम लोग आराम से बाद में निवेश कर सकते हैं। तो नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो चलिए ठीक है सर, तो फिर क्या सिर्फ लिस्टिंग गेन के लिए चले जाए? तो लिस्टिंग गेन के लिए ग्रे मार्केट प्रीमियम पता होना चाहिए कितना चल रहा है, पता है ग्रे मार्केट फिलहाल सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर शेयर। तो seventy five rupees per share and share का प्राइस कितना चल रहा है, लगभग वन जीरो एट जीरो के आसपास। तो कितना परसेंटेज है दोस्तों, केवल छः से सात परसेंटेज चल रहा है। मतलब अगर आपको रिटर्न्स भी मिलेंगे बहुत ही कम है। इस चीज़ के लिए रिस्क लेना मुझे तो बहुत ज़्यादा रिस्की लगता है यहाँ पे, राइट। तो मैं आपके जगह पे होता, मैं तो यहाँ पे नहीं जाता, बस मैं अपने साइड से मैंने आप लोगों को ये बात यहाँ पे बोल दी है। बाद में देख लेंगे, अगर कंपनी अच्छी लगी तो एंटर कर लेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं, ऐसा कोई बात नहीं कि बाद में अगर एंटर कर लेंगे तो कोई पाप लग जाएगा या फिर मौका ही नहीं मिलेगा, राइट। तो जल्दबाजी मत करो, हमेशा लोग बहुत ज़्यादा जल्दबाजी करते हैं और बाद में उनको खामियाजा भुगतना पड़ जाता है। तो लिस्टिंग गेन के लिए भी इतना कुछ अट्रैक्टिव नहीं, एटलीस्ट बीस परसेंट होता ना तो हम लोग समझ सकते हैं, क्योंकि आज ये मैं छः सात परसेंट की बात कर रहा हूँ, क्या पता लिस्टिंग के वक्त आठ मई तक अगर और नीचे गिर गया तो बैंड बच सकती है। तो ये रिस्क है जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये पहला वाला पॉइंट हो गया। लॉन्ग टर्म के लिए भी जल्दबाजी मत करना एंड लिस्टिंग गेन भी इतना कुछ खास नहीं है, तो सोच लेना, वैसे तो अवॉइड करोगे तो ठीक रहेगा। सेकेंड न्यूज़ है दोस्तों, अगर हम लोग बात करें तो बहुत ही अच्छी न्यूज़, मतलब फिलहाल यहाँ की तो नहीं है बट फिर भी। सो ratan tata सर की अगर हम लोग बात करें, राइट, हर किसी की इच्छा है यहाँ पे कि इनको भारत रत्न तो कभी ना कभी मिलना चाहिए करके, राइट। बट फिलहाल की अगर हम लोग बात करें अभी, मतलब ये सारी चीज़ें वापस जोर पकड़ती हुई देखने को मिल रही है कि इनको भारत रत्न मिलना चाहिए करके। ऐसा क्यों? तो दोस्तों अगर हम लोग बात करें ऑस्ट्रेलिया, राइट। तो ऑस्ट्रेलिया का जो सबसे हाईएस्ट सिविलियन ऑनर का जो मतलब अवार्ड होता है, राइट, जो भी चीज़ें यहाँ पे होती है, तो वो Ratan Tata जी को फ़िलहाल तो आज यहाँ पे मतलब मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिले हैं। सो आप उसका पिक भी यहाँ पे देख सकते हो। जैसे कि हमारा कैसे भारत रत्न होता है वैसे ही ऑस्ट्रेलिया ने उनका जो हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है वो Ratan Tata जी को यहाँ पे दिया है। So no doubt Tata group तो आपको हर दुनिया में किधर ना किधर तो देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। सो ये चीज़ें के बाद अभी वापस ये जोर पकड़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा कि डेफिनेटली Ratan Tata सर को भारत रत्न भी यहाँ पे मिलना चाहिए। अभी मिलता है नहीं मिलता है वो आने वाले वक्त में ही हम लोग को पता चल जाएगा। सो ये थोड़ा बहुत हम कह सकते हैं बिजनेस वर्ल्ड से रिलेटेड चीज़ थी, इससे कोई शेयर मार्केट से कोई संबंध यहाँ पे नहीं है। देन दोस्तों आ जाते हैं तीसरी इंपॉर्टेंट न्यूज़ की ओर। सो उस कंपनी का नाम है triple B Y, right, Bed Bath and Beyond. So इसका तो नखरा हम लोगों ने बहुत बार देखा है। चलो ठीक है, अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ तब तक तो सिर्फ 20-22% मतलब बहुत अच्छा लग रहा है। अभी हम लोगों ने चेक किया था 40% ये स्टॉक डाउन था। सबसे पहले ये स्टॉक हमारे मार्केट में नहीं है, ये अमेरिकन बाजार में है। जो बिगनर होते हैं वो थोड़ा सा तलाश करते हैं, सर मिल नहीं रहा है, तो आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे एक्सचेंज लिखा हुआ है नैस्डैक। तो नैस्डैक में ये कंपनी देखने को मिल रही है, पॉइंट टू थ्री डॉलर की कंपनी है। एंड वापस इतना ज़बरदस्त क्यों गिर रहा है, तो बच्चे बच्चे को पता चल चुका है कि कौन सी खबर आई होगी, ऑब्वियसली बैंक्रप्सी। तो वापस वही खबर सामने आ चुकी है कि अमेरिका में ये जो कंपनी है बैंक्रप्सी फाइल करने जा रही है। बैंक्रप्सी मतलब बंद करने जा रही है। कंपनी के लाइबिलिटीज़ यहाँ पे हम लोग को क्या देखने को मिल रहे हैं, असेट से ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। तो इससे अच्छा क्या करेंगे, खुद को बंदी करेंगे। एंड वैसे भी कंपनी अगर हम लोग देखेंगे पाँच साल में 98% से भी ज़्यादा crash, मतलब सब कुछ खत्म ही है, नाम के लिए सिर्फ कंपनी हम लोग को चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो ये बहुत ड्रामा चलता रहता है कि बैंक्रप्सी फाइल कर रहे हैं, फिर वापस नहीं बोलेंगे, फिर हाँ फिर ना, इसके चलते ज़बरदस्त हम लोग को इस स्टॉक में वॉलेटिलिटी देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो ट्रिपल बी वाई की अगर हम लोग बात करें तो ये स्टॉक क्यों रडार के ऊपर हम लोगों ने रखना चाहिए होता है, क्योंकि इंडिया की बात करें तो वेल्सपन इंडिया, राइट, ये कंपनी आप लोगों को पता है उसका अच्छा खासा मार्केट हम लोग को अमेरिका में देखने को मिल जाता है। And Bed Bath and Beyond के चलते हम कह सकते हैं इनके बिजनेस के ऊपर थोड़ा बहुत हम लोग को डायरेक्टली ना सही बट इनडायरेक्टली तो फ़र्क पड़ते हुए ज़रूर देखने को यहाँ पे मिल जाएगा, राइट। तो आप चाहो तो वेल्सपन इंडिया को भी क्या कर सकते हो, स्टडी पर्पज़ के लिए अपने रडार के ऊपर यहाँ पे सेट करके रख सकते हो। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों फोर्थ एंड आखिरी न्यूज़ की, तो दोस्तों वो है gst से रिलेटेड। gst मतलब टैक्सेशन से रिलेटेड। एंड एक ज़बरदस्त खबर फिलहाल तो सामने आ रही है कि India tax department, Indian tax department crack down on Bajaj Allianz, ICICI Prudential Life aim wider probe. मतलब यहाँ पे हम कह सकते हैं इनके ऊपर आरोप यहाँ पे लगाया जा चुका है टैक्स इवेजन से रिलेटेड कि टैक्स पूरा यहाँ पे नहीं भरा है करके। एंड ये सोर्सेस के जरिए खबर देखने को मिल रही है। सो अलग-अलग सोर्सेज से खबरें आती रहती है, आप लोगों को पता ही है।
एंड इस चीज़ के चलते आप देख सकते हैं इन कंपनीज को शो कॉज नोटिस हम लोग को ऑलरेडी इश्यूज होते हुए देखने को मिला था। 2017 से ये सारी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल रही है। एंड ये जो आरोप है सिर्फ इनके ऊपर नहीं, और ऐसा 16 इंश्योरर कंपनीज हम लोग को देखने को मिल जाता है। टोटल अनपेड ड्यूज़ की जो टैक्स भरना चाहिए वो इन्होंने भरा नहीं है। तो ये टोटल मतलब 16 इंश्योरर को पकड़ कर सिक्स वन जीरो छः सौ मिलियन डॉलर के आसपास का ये अमाउंट हम लोग को बनते हुए देखने को मिला है। ये तीन सोर्सेज की ओर से खबर आ रही है, मतलब हम कह सकते हैं कि इसकी ऑथेंटिसिटी थोड़ा बहुत यहाँ पे हम कह सकते हैं कि थोड़ा बहुत मतलब अच्छा यहाँ पे हो सकता है करके। तो Bajaj अलायंस का नाम फिलहाल तो सामने यहाँ पे आ रहा है एंड icici प्रूडेंशियल लाइफ का नाम सामने फिलहाल तो आ रहा है। तो अभी ये इन्वेस्टिगेशन होगा, देखना पड़ेगा कि टैक्स देना पड़ेगा या नहीं देना पड़ेगा। इसका अर्थ ये नहीं कि कंपनियां बर्बाद हो जाएगी करके, ये टैक्सेशन से रिलेटेड हमेशा 19-20 चीज़ें यहाँ पे चलती रहती है। सो Bajaj अलायंस की अगर हम लोग बात करें तो क्या ये कंपनी शेयर मार्केट में लिस्टेड है? तो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं ये कंपनी अगर आपको जाननी है तो ये है दोस्तों Bajaj फिनसर्व। यस दोस्तों, Bajaj फिनसर्व की ही ये सब्सिडरी हम लोग को देखने को मिल जाती है। इसके ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो भी बनाया था कि Bajaj फाइनेंस एंड Bajaj फिनसर्व इन दोनों में अंतर क्या है, क्या डिफरेंस है दो कंपनीज में। सो, उस वीडियो का लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन पे देता हूँ, उस वीडियो को देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा कि Bajaj फिनसर्व के अंदर क्या आ जाता है एंड फाइनेंस के अंदर क्या आ जाता है। सो Bajaj अलायंस के फिलहाल आरोप ये लगते हुए देखने को मिल रहे हैं, तो इसके चलते Bajaj फिनसर्व के आप क्या कर सकते हो, स्टडी कर सकते हो। And then icici prudential life तो ओपनली अलग से हम लोग को Stock Market में लिस्टेड ही देखने को मिल जाती है, आप चाहो तो इनको भी स्टडी कर सकते हो। तो ये देखने वाली बात है, ये तो आरोप लगाए गए हैं, वे आरोप सिद्ध होते हैं नहीं होते, इसके ऊपर ये सारी चीज़ें निर्भर रहती हैं। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे ताकि आप शेयर मार्केट को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।